Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो कैसी चल रही पढ़ाई वगैरह जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। दोस्तों आप लोगों को पता है ALP CBT 2 में जो आप लोगों का 40 Marks का सब्जेक्ट है बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, उसमें Lever & Machine, इससे मतलब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे आप लोगों के 3-4 क्वेश्चन आपको हर Shift में देखने को मिलते ही हैं। मैंने एक पहले भी वीडियो कराया था, उसमें मैंने आप लोगों को इसकी थ्योरी करवाई थी। आज मैं आप लोगों को इसके क्वेश्चन करवाऊंगा Lever & Machine के, ठीक है। और आप लोग देखेंगे कितने आसानी से आप लोग ये क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे जब हम लोग इस सारी चीजों को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग का कंप्लीट कोर्स भी आ चुका है। इसका प्राइस 1399 रुपए है, बट अभी आप लोग का प्राइस 999 रुपए रख रखा है, तो अभी आप लोग जाके परचेज कर सकते हो। सारी डिटेल वहां पर आपको मिल जाएगी। प्ले स्टोर पर जाइए, science magnet app इंस्टॉल करेंगे, कोर्स वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन और एक एक चीज को हम लोग समझते हुए चलेंगे। चलिए देखो, आ जाओ। देखो पहला क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है कि एक आइडियल मशीन यानी आदर्श मशीन की बात हो रही है। आदर्श मशीन में क्या होता है? तो देखो मशीन क्या करती है, हमारा काम आसान करती है। आप जितना फोर्स लगा रहे हो उससे ज्यादा का वो फोर्स आपको देगी, या जितनी, समझ लो बात को मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। तो होता क्या है, कोई भी आप लोगों की आइडियल मशीन होती है ना, आइडियल का मतलब क्या है, आदर्श, परफेक्ट, बेस्ट। परफेक्ट आप लोग किसको बोलोगे, जितनी एनर्जी आपने लगाई उतनी ही एनर्जी का ये काम करके दे दे, यानी आउटपुट एनर्जी और इनपुट एनर्जी का अनुपात एक आए, या मैं बोलूं दोनों का मान अगर बराबर आ जाए तो इसको आप लोग बोलोगे परफेक्ट मशीन, आइडियल मशीन। जबकि ऐसा नहीं होता है, आप जितनी एनर्जी दोगे तो उसका दोस्तों पूरी एनर्जी का यूज नहीं होगा, कुछ एनर्जी आपकी वेस्ट भी हो जाएगी। तो आप लोगों का आ, ये ए आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा। वो बहुत जने बोल रहे हैं सर बी आउटपुट एनर्जी ज्यादा। दोस्तों ये तो इम्पॉसिबल है, ये तो इम्पॉसिबल है। ऐसा हो सकता है क्या आपने मेरी जेब में 2 रुपए रखे हो उसके 3 बन जाए, 4 बन जाए, ये तो इम्पॉसिबल है। क्लियर है क्या बात करें? ये, ये भी आप लोगों की ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, अचीव नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर ऐसा हो जाता है तो मैं इसको एक आदर्श मशीन बोलूंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए।
आ जाओ। देखो क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है, जो यांत्रिक लाभ होता है, ये किसका रेशियो है, किसका अनुपात है। आइए मैं आपको समझाता हूं। देखो सबसे पहले आप लोगों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि सर ये लीवर किसे बोलते हैं। ठीक है, लीवर आप लोग जानते हैं दोस्तों, लीवर कुछ भी नहीं है, एक रॉड है, एक छड़ है। दोस्तों हर रॉड में एक क्या होता है, एक पॉइंट होता है जिसे आप लोग बोलते हैं फलक्रम यानी आलंब बिंदु। दोस्तों ये पॉइंट ऐसा होता है, इसके अबाउट ये पूरी की पूरी रॉड क्या हो सकती है, घूम सकती है। समझ में आ गई बात को। अब मान लो दोस्तों इधर कुछ भार रखा है, लोड रखा है, भार रखा है, जिसको आपको क्या करना है, उठाना है। तो आप लोगों को इधर क्या लगाना पड़ेगा, एफर्ट लगाना पड़ेगा ना। इधर क्या लगाना पड़ेगा आप लोगों को, एफर्ट लगाना पड़ेगा ना, एफर्ट लगाना पड़ेगा, तभी तो वो चीज उठेगी। समझ में आ गई बात को? ठीक है। तो मैकेनिकल एडवांटेज आप लोगों का क्या होता है, क्या होता है, कितना लोड आपने उठाया, कितना एफर्ट लगा के, कितना प्रयास लगा के, यानी कितना भार उठाया, भार और प्रयास का जो अनुपात होता है ना, इसे ही आप लोग बोलते हैं मैकेनिकल एडवांटेज यानी यांत्रिक लाभ। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए बात को? सिंपल सी चीज है, ठीक है। जैसे आप लोग यहां पर देखो, आपने इधर एफर्ट लगाया, लोड उठ रहा है ना, तो कितना लोड आपने उठा दिया, कितना एफर्ट लगा के, इसे ही आप लोग बोलेंगे मैकेनिकल एडवांटेज। ठीक है दोस्तों, चलिए बताइए इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ, बताओ क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, यदि आवश्यक प्रयास भार से अधिक है तो यांत्रिक लाभ कितना होगा। देखो यांत्रिक लाभ मैकेनिकल एडवांटेज की बात हो रही है दोस्तों। मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है आप लोगों का, लोड आपने कितना उठा दिया, कितना एफर्ट लगा के। तो दोस्तों आवश्यक प्रयास यानी जो आपने एफर्ट लगाया है वो भार से अधिक है तो यांत्रिक लाभ कितना होगा। जैसे मान लो लोड यानी भार तो आप लोगों को उठाना था कोई 100 किलोग्राम का, ठीक है। अब आपने इसके लिए जो कुछ वस्तु रखी, कितनी रखी, मान लो 200 किलोग्राम की चीज रखी आपने, या मैं बोलूं आपने जो लोड आपको उठाना था वो 500 न्यूटन भार का कोई लोड उठाना था, लेकिन आपने इसके लिए जो एफर्ट लगाया मान लेते हैं वो 1000 न्यूटन का लगाया, तो क्या होगा। तो प्रयास अगर भार से अधिक है, एफर्ट जो है अगर वो भार से अधिक है, तो ये देखो ये आप लोगों का जो रेशियो होगा एक से कम आएगा ना, तो मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगा, एक से कम होगा। कुछ एडवांटेज ही नहीं हुआ दोस्तों। एडवांटेज कब होता आप लोगों का बताओ, जब लोड आप लोग बहुत ज्यादा उठाते बहुत कम एफर्ट में। समझ गए बात को? चलिए बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। When we want to use a machine as a force multiplier, दोस्तों जब आप लोग किसी मशीन को एक फोर्स मल्टीप्लायर के रूप में यूज करना चाहते हो तो क्या चीज होगी इधर। अब सर ये फोर्स मल्टीप्लायर क्या होता है? देखो दोस्तों मशीन जो होती है ना वो अलग-अलग प्रकार की होती है, है ना। जैसे जनरली इसके दो टाइप आप लोग देख सकते हो। एक तो होता है दोस्तों फोर्स मल्टीप्लायर। फोर्स मल्टीप्लायर का मतलब क्या है, आपने कम एफर्ट लगाया और आपने ज्यादा लोड उठा लिया, फोर्स को आपने मल्टीप्लाई कर देना, आपने चिन्नू सा लगाया, आपने एफर्ट कम लगाया, ज्यादा भारा वाली चीज आपने उठा ली, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं स्पीड मल्टीप्लायर। स्पीड मल्टीप्लायर क्या होता है, आइए मैं आपको समझाता हूं। देखो पहले तो मैं आप लोग स्पीड मल्टीप्लायर समझाता हूं। देखो यहां पर देखो इसकी स्पीड क्या है दोस्तों, कम है, ठीक है। आपने इसके साथ में कोई छोटा गियर अटैच कर दिया, देखो ये तेज स्पीड से रोटेट कर रहा है, ये थोड़ी तेज स्पीड से रोटेट कर रहा है, जितनी स्पीड से ये रोटेट कर रहा है उससे ज्यादा से कर रहा है ये। तो इस मशीन को बोलेंगे हम लोग स्पीड मल्टीप्लायर, स्पीड बढ़ गई। जबकि यहां पर देखो आप लोगों को इतना सारा लोड उठाना था, आप लोगों ने क्या करा, फलक्रम जो था वो इधर लगा दिया और काफी दूर पे आप एफर्ट लगा रहे हो, तो ये आसानी से उड़ जाएगा ना। तो इस मशीन को हम लोग बोलेंगे फोर्स मल्टीप्लायर। तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो फोर्स मल्टीप्लायर बनाना तो क्या होगा, इसके लिए कंडीशन क्या है, लोड आप लोग बहुत ज्यादा उठा लो, एफर्ट कम लगाओ, है ना। तो लोड का मान, अ, लोड का मान ज्यादा होना चाहिए, बहुत ज्यादा लोड आप लोग उठा लो कम एफर्ट पे ही। तो अगर ऐसा हो पा रहा है किसी मशीन से तो हम लोग इसे फोर्स मल्टीप्लायर बोलेंगे। दोस्तों क्लियर है क्या? बताओ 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 बताओ। बहुत बढ़िया, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आपकी स्क्रीन पे, बताओ जिस लीवर के लिए यांत्रिक लाभ एक से कम होता है तो उसका, बताओ क्या बोलना चाह रहा है, जिस लीवर के लिए यांत्रिक लाभ एक से कम होता है तो उसका क्या होता है, अगर मैकेनिकल एडवांटेज एक से कम है तो आ जाइए। तो देखिए दोस्तों मैकेनिकल एडवांटेज अगर एक से कम है तो पूछा जा रहा है कि क्या होगा। देखो एक चीज मैं आपको बताऊं छोटी सी, बिल्कुल बताओ। देखो प्लीज मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझ लो। ये क्या है, आपकी लीवर है, पूरी की पूरी एक रॉड है, समझ गए बात को। मान लो ये आप लोगों का लोड था, ये क्या था आप लोगों का लोड था, भार था, इसको आपको उठाना था, इसके लिए आप लोग क्या लगा रहे हो, इधर दम लगा रहे हो, इधर आप लोग क्या लगा रहे हो, इधर आप लोग एफर्ट लगा रहे हो, इधर आप लोग प्रयास लगा रहे हो, ठीक है दोस्तों। फलक्रम से लोड की जो दूरी होती है इसे हम लोग बोलते हैं लोड आर्म। क्या बोलते हैं, लोड आर्म। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, भार भुजा बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं एफर्ट आर्म, और हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? प्रयास भुजा इसको बोलते हैं। क्लियर है क्या? समझ में आ गई? तो दोस्तों मैकेनिकल एडवांटेज का अभी आप लोगों ने फॉर्मूला देखा क्या कि सर कितना लोड, कितना भार मैं उठा पा रहा हूं, कितना एफर्ट यानी कितना प्रयास लगा के, इसे ही तो आप लोग मैकेनिकल एडवांटेज बोलते हैं। बिल्कुल दोस्तों मैकेनिकल एडवांटेज का एक फॉर्मूला और है, या तो लोड बाय एफर्ट बोल दो या दोस्तों एफर्ट आर्म बट्टे लोड आर्म, इससे भी आप लोग मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला निकाल सकते हो। अब देखो अगर किसी के लिए यांत्रिक लाभ एक से कम है, अगर मैकेनिकल एडवांटेज का मान एक से कम है, इसका मतलब क्या है? ये वैल्यू ज्यादा है, ये वैल्यू कम है, ये वैल्यू ज्यादा है, ये वैल्यू कम है, यानी एफर्ट आर्म का मान कम है किससे? लोड आर्म से। समझ में आ गई? लोड आर्म ज्यादा है तो दोस्तों लोड आर्म ज्यादा कब होगा मुझे बताओ, कौन से वाले डायग्राम में आपको लोड आर्म ज्यादा नजर आ रहा है? देखो इसमें देखो फलक्रम से लोड की जो बीच की दूरी है इसे तो लोड आर्म बोलते हैं, और जो आप लोग एफर्ट लगा रहे हो, जो फोर्स लगा रहे हो, जो एफर्ट लगा रहे हो, उसकी फलक्रम से जो दूरी होती है उसको एफर्ट आर्म बोलते हैं। तो देखो इधर लोड आर्म ज्यादा है, एफर्ट आर्म कम है, तो लोड आर्म अगर ज्यादा होगा, लोड आर्म ज्यादा होगा, एफर्ट आर्म कम होगा, उस वाले केस में मैकेनिकल एडवांटेज एक से कम होगा। क्लियर है क्या? और, और ये इस ये क्लास थ्री में होगा ये आप लोगों का, यानी इस वाले में क्या होगा, फल देखो एफ एल ई, मैंने ट्रिक, ट्रिक बताई थी ना आपको, अगर एफर्ट बीच में होता है तो ये क्लास थ्री का लीवर होता है, तो यहां पर एफर्ट बीच में होगा, ये फलक्रम इधर, आप लोग का लोड इधर, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन होगा बताओ? एफर्ट बीच में होगा, effort between the fulcrum and load. बताओ दोस्तों क्लियर है क्या? ऑप्शन नंबर सी क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? सर होली धमाका लेकर आओ दोस्तों, होली धमाका ऑलरेडी चल रहा है। बेसिक इंजीनियरिंग का कोर्स जो है तीन हजार रुपए का है, मैं इसकी प्राइस लेकर आया था तेरह सौ निन्यानवे रुपए, अभी मैंने इसकी नौ सौ निन्यानवे रुपए कर रखी है, कल परसों में वापस से तीन हजार का हो जाएगा। समझ गए बात को? ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कैंची का जो जोड़ा होता है वो किसका उदाहरण है? कैंची का जोड़ा बताओ। A pair of scissor is an example of, बताइए इसका आंसर। ध्यान से देखो, सीजर कैंची आप लोग डेली लाइफ में बहुत यूज करते हो, आपको अच्छे से पता है क्या होगा।
देखो क्या होगा, ये देखो यहां पर ध्यान से देखो, देखो ये तो है आपका फलक्रम आलंब बिंदु। आपको कोई भी चीज को काटनी है वो आपके लिए लोड है तो लोड होगा आपका इधर, बाहर होगा आप लोगों का इधर, और उसके लिए जो आप लोग फोर्स लगाएंगे, जो एफर्ट लगाएंगे वो रहा, ये रहा, ठीक है। तो देखो ध्यान रखो, ट्रिक याद रखो, एफ एल ई। अगर फलक्रम बीच में होता है तो ये पहली क्लास का लीवर होता है, लोड बीच में होता है तो ये दूसरी क्लास का लीवर होता है, और एफर्ट बीच में होता है तो ये तीसरी क्लास का लीवर होता है। बीच में क्या है दोस्तों, फलक्रम है, तो फलक्रम बीच में तो ये पहली क्लास का लीवर है, class one lever, option number B. Clear है? चले आगे दोस्तों, समझ में आ गई बात को? सभी का आंसर आ रहा है बी, किसका आ रहा है? अनिरुद्ध मंडल जी बोल रहे हैं थर्ड, थर्ड नहीं होगा दोस्तों, क्लास वन लीवर होगा। देखो मैंने आपको क्या बताया, अगर फलक्रम बीच में आता है तो पहली क्लास का लीवर होता है, तो क्लास वन का लीवर आएगा। और जल्दबाजी में ऑप्शन नंबर ए पे टिक ना कर दो, class one lever option number B में दिया हुआ है, ठीक है। अरे समझे ये नहीं समझे बताओ, बताइए। Raising a load by forearm is an example of, अगर कोई चीज आप लोग उठा रहे हो अपने फोर आर्म के द्वारा, फोर आर्म किसे बोलते हैं पता है आप लोगों को? देखो ये आपकी आर्म हो गई, ये आप तो इसी को समझ लो, आप कोई चीज उठा रहे हो, कोई चीज उठा रहे हो, है ना, वैसे ये आपका आर्म होता है, ये फोर आर्म होता है। तो बताओ ये किसका एक एग्जाम्पल है? आ जाओ मैं आप लोगों को समझाता हूं। देखो इधर समझो प्लीज, मेरी बात को समझो। मान लेते हैं आप लोग कोई चीज उठा रहे हैं, आपको बॉल उठानी है कोई भी चीज, तो ये आप लोगों का क्या हो गया, लोड हो गया, ये आप लोगों का क्या हो गया, भार हो गया, ठीक है। अभी उठाओगे तो घूमेगी कहां से, यहां से इस जगह से घूमेगी ना, तो ये क्या है आप लोगों का फलक्रम यानी आलंब बिंदु, ठीक है। और आपका जो जोर लगेगा, जो मसल्स में लगेगा ना एफर्ट, मसल से तो लगा रही है आपका पूरा का पूरा जोर, एफर्ट ये रहा। बीच में क्या है बताओ, बीच में क्या है, बीच में फलक्रम है। तो अभी मैंने आपको बताया, ट्रिक याद रखो, एफ एल ई, अगर फलक्रम बीच में होता है तो पहली क्लास का लीवर है, तो ये कौन सा है, क्लास वन लीवर है, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? चले आगे, चले, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से आप लोग देखो। अभी मैंने समझाया था इसको किस प्रकार से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, पहले आप लोग देखिए। सर मेरा ग्रुप डी में हो गया, आपको बहुत बहुत बधाई हो।
दोस्तों एक नट है ना, नट अखरोट जो भी इसको बोलना चाहे आप लोग, जिसे 40 किलोग्राम बल लगाकर तोड़ा जा सकता है। जैसे ये आप लोगों का मैं बता दूं, चलो पहले एक बार है ना क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। एक नट है, एक अखरोट है, है ना, इसको अगर आपको तोड़ना है तो इसके लिए जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, 40 किलोग्राम फोर्स लगेगा, ये बोला जा रहा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। उसे 20 सेंटीमीटर लंबे हत्थे वाले नट क्रैकर को, नट क्रैकर आप लोगों को पता है जिससे नट को क्रैक करता है, ये होता है नट क्रैकर आप लोगों का। इसकी टोटल ये जो लंबाई दे रखी है, भुजा दे रखी है, वो 20 सेंटीमीटर दे रखी है। दोस्तों इसको आप लोग बोलते हैं हिंज, जो हमारा क्या बनेगा, फलक्रम बनेगा, ठीक है। तो बोला जा रहा है नट क्रैकर को कब्जे से 2 सेंटीमीटर की दूरी पर रखकर तोड़ा जाता है, यानी जो नट है उसको आपने हिंज से, फलक्रम से कितनी दूरी पर रख रखा है, 2 सेंटीमीटर की दूरी पर रख रखा है। क्लियर है क्या? अखरोट को तोड़ने के लिए आवश्यक न्यूनतम बल बताओ। इसको तोड़ने के लिए जो आप लोग एफर्ट लगाओगे वो कितना लगाओगे ये बताओ, बताओ कितना लगाओगे, बताओ बताओ कितना लगाओगे, आ जाओ। तो मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, कितना लोड आपने उठा दिया, कितना एफर्ट लगा के, यही होता है ना। इसका मैंने एक दूसरा आप लोगों को और बताया था, क्या, एफर्ट आर्म बटे लोड आर्म, ठीक है, क्लियर है, समझ गए बात को। तो एफर्ट आर्म कितनी है बताओ, एफर्ट आर्म किसको बोलते हैं आप लोग, फलक्रम से एफर्ट की दूरी, इसे ही आप लोग एफर्ट आर्म बोलोगे ना। तो फलक्रम से एफर्ट की दूरी कितनी है, 20 सेंटीमीटर है, ठीक है, 20 लिख देता हूं मैं। लोड आर्म किसे बोलते हैं, प्रयास भुजा, फलक्रम से लोड के बीच की डिस्टेंस कितनी है, 2 है। तो 20 बट्टे दो आपका आंसर आ गया 10। मैकेनिकल एडवांटेज कितना आ गया, 10 आ गया। अब न्यूनतम बल की गणना करिए, कितना फोर्स आपको लगाना है, एफर्ट का मान आप लोगों को, एफर्ट का मान निकालना है। तो एफर्ट का मान क्या आ जाएगा आप लोगों का, लोड बट्टे 10। लोड आपका कितना था, कितना बल चाहिए इसको तोड़ने के लिए, 40 चाहिए, तो 40 में भाग लगा दो 10 का आंसर क्या हो जाएगा, 4 आ जाएगा। आंसर कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? देखो प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझो, इस नट को तोड़ने के लिए कितना चाहिए था, लोड कितना चाहिए था, 40। आप कितना लगा रहे हो, केवल 4। तभी तो इसको आप लोग एक मशीन बोलोगे, तभी तो इसका यूज कर रहे हो, क्योंकि देखो कितना कम लगाना पड़ रहा है। क्लियर है? चले आगे।
सर बड़े बड़े चैनल पे चार सौ रुपये में डाल रखा है आप। दोस्तों कितनी अच्छी बात है आप लोगों के लिए, चार सौ में अगर बेसिक इंजीनियरिंग का कोर्स अवेलेबल तो वहां ले लेना, परेशान क्यों रहे हो, कमेंट क्यों कर रहे हो? ये तो बिल्कुल दोगलापन हो गया, सर वहां मिल रहा है तो ले लो ना, मैं मना थोड़ी कर रहा हूँ यार। आप प्लीज इधर पढ़ाई करो, इधर पढ़ाई करो, ठीक है। मतलब आपको मैं कितनी बार बोलूं प्यारे दोस्तों, जो चीजें होती है आप लोगों के लिए होती है, कंटेंट की समझो, कचरा नहीं पढ़ना है आपको यार, बहुत बड़ा सिलेबस है, ठीक है। और मेरे को उनसे मतलब नहीं है, प्लीज मैं रोज रोज आके खड़ा हो जाऊं, आज होली ऑफर, आज ये, आपको पता है ऐसा नहीं होता, सारा ध्यान अपना कंटेंट पे होता है, कंटेंट की वैल्यू है। चलो आ जाओ, इधर आ जाओ, समझ में आ गई बात को, आ जाओ। चलिए इसका आंसर बताइए दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। आप लोगों को लगेगा थोड़ा सा हार्ड, बट जब मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा आप लोगों को इजीली सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। आ जाओ, फोन हो जाएगा रिसीव दीपू दास जी, ठीक है। बताइए इसका आंसर बताइए। A single fix pulley is used because it, ठीक है, एक फिक्स पुली है और कैसी है दोस्तों, सिंगल है, फिक्स पुली है, सिंगल है, मतलब दो चार पुली नहीं लगा रखी आपने। जैसे मैं आपको बताऊं, ये एक पुली लग, एक पुली है, क्लियर है, इसके चारों ओर से मान लो क्या है दोस्तों, रस्सी है, रस्सी है, रस्सी है, रस्सी है, ठीक है। अब मान लो इस पे आपने कुछ लटका रखा है, मान लो दस किलोग्राम का कोई पत्थर लटका रखा है, ठीक है। अब आपको इसको उठाना ही आपके लिए लोड है, तो आप लोग ऐसे लगाओगे, ठीक है, आप एफर्ट ऐसे लगाओगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो अगर आपको दस किलोग्राम का कोई उठाना है तो उधर उतना ही फोर्स एफर्ट लगाना पड़ेगा। फिर फर्क क्या हुआ, देखो फर्क छोटा सा हुआ। जैसे मान लो आप लोगों को क्या करनी है, कुएं में से पानी निकालना है, तो आपने बाल्टी डाली और अगर आप ऐसे निकालोगे, ऐसे खींचोगे, आपको एफर्ट कहां पर लगाना पड़ रहा है, ऐसे झुक के लगाना पड़ रहा है। अगर वो ही दोस्तों जो रस्सी पुल्ली पे से आती तो आपको ऐसे खींचना पड़ता, तो एफर्ट की डायरेक्शन क्या हो गई, ऊपर हो गई। तो केवल इससे डायरेक्शन चेंज हो रही है और कुछ फर्क नहीं आ रहा। इधर देखो आप लोग, देखो कोई चीज ऊपर उठानी थी तो पहले ऐसे उठानी पड़ती, लेकिन जब आपने पुली लगा लिया तो आप लोग ऐसे उठा रहे हो। तो केवल क्या हो रहा है दोस्तों, ये आपको हेल्प करती है पुल्ली, किसमें हेल्प करती है कि अब आप अप्लाई कर लो अपना जो एफर्ट है वो किस डायरेक्शन में, कन्वीनियंट डायरेक्शन में। क्लियर है क्या, समझ में आ गई क्या? चले आगे, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसका बताइए आंसर बताओ।
क्वेश्चन में बोला जा रहा है एक महिला एक स्थिर चरखी का उपयोग करके कुएं से पानी खींचती है। ठीक है, स्थिर चरखी का मतलब क्या है, एक फिक्स पुली की बात हो रही है। लो चलो एक पुली मैं बना लेता हूं, यहां पर पुली मैं बना लेता हूं, पुली। ठीक है, ये फिक्स है। ठीक है, इस पे दोस्तों रस्सी ऐसे मान लो ऐसे लपेट के ऐसे घूम के इधर आ रही है। क्लियर है क्या? ठीक है। The mass of the bucket and water together is six kilogram. यहां पर क्या है दोस्तों, एक बकेट है, बाल्टी है, इस बाल्टी के अंदर क्या डाल रखा है, पानी डाल रखा है। टोटल जो इनका द्रव्यमान है वो कितना है, सिक्स केजी है। क्लियर है क्या? ठीक है। The force applied by the woman is six seventy newton. जो महिला जो फोर्स लगा रही है, जो अपना एफर्ट लगा रही है, वो कितना है, 670 न्यूटन है। Calculate the mechanical advantage. Mechanical advantage आप लोगों को बताना है, यांत्रिक लाभ कितने का हुआ। तो मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, आपने कितना लोड उठाया, कितना भार उठाया, और इसके लिए आप लोगों को एफर्ट यानी प्रयास कितना करना पड़ा। कितना आप लोगों ने लोड उठा दिया, सिक्स किलोग्राम। लोड बताओ, इसको फोर्स में न्यूटन में कन्वर्ट करो तो ऑब्वियसली एम इंटू जी, क्योंकि इसका टोटल वेट कितना है, भार कितना है, एम इंटू जी कर लो छह, जी का मान कितना मानो दोस्तों, टेन मान लो भी है ना, बाद बाद में देखेंगे, सिक्स इंटू टेन मान लो। आपने कितना लगाया एफर्ट, छह सौ सत्तर न्यूटन लगाया है, एक जीरो से एक जीरो कटा, आंसर आ गया छह बट्टे सड़सठ। क्लियर है दोस्तों? अगर छह बट्टे साठ होता तो आपका आंसर आता जीरो दशमलव एक, छह बट्टे साठ होता तो एक बट्टे दस आता, जीरो दशमलव एक आता, बट साठ नहीं होके क्या है, सड़सठ है, तो आंसर जीरो पॉइंट वन नहीं आके जीरो पॉइंट वन से थोड़ा सा कम आएगा। ठीक है, तो कितना आएगा, सही है क्या, कितना आ रहा है देखना यार, मेरे हिसाब से जीरो पॉइंट जीरो एट होना चाहिए था ये, है ना। हाँ, यहाँ पर ये आएगा जीरो, इसमें एक जीरो मिस कर रखा है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सही ऑप्शन zero point zero eight five seven ना। तो zero point zero eight five seven exact आपका आ जाता। कब आ जाता, जब आप लोग, एक सेकंड रुको, six into nine point eight one अगर जी स्मॉल जी का मान 9.8 रखते तो ये एग्जैक्ट ये वाला माना जाता है ना, कोई बात नहीं, समझ में आ गई बात को। चले आगे, बताओ, बताइए, एक से अधिक यांत्रिक लाभ के रूप में कौन सा मशीन कार्य करता है? दोस्तों अगर यांत्रिक लाभ मैकेनिकल एडवांटेज एक से अधिक हो रहा है तो मशीन कौन सी कार्य करती है बताओ, बताओ। तो मैकेनिकल एडवांटेज एक से ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब क्या है? मैकेनिकल एडवांटेज होता क्या है? एफर्ट, सॉरी लोड कितना उठाया आपने, कितने एफर्ट के बदले। अब एक से ज्यादा इसका मतलब लोड आपने बहुत ज्यादा उठा लिया, एफर्ट आपने कम ही लगाया, ठीक है। तो आप लोग क्या बोलोगे? फोर्स मल्टीप्लाई, है ना, फोर्स मल्टीप्लाई हो गया ना यार। अरे बोलो, फोर्स मल्टीप्लाई कर दिया आपने, लगाया एफर्ट कम, लोड आपने ज्यादा उठा लिया, ठीक है। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। यदि भार भुजा प्रयास भुजा के बराबर है तो क्या होगा? सिंपल सी चीज है, मैकेनिकल एडवांटेज का एक फॉर्मूला और होता है क्या? एफर्ट आर्म बटे लोड आर्म। यदि भार भुजा, भार यानी लोड आर्म, प्रयास भुजा एफर्ट आर्म के बराबर है, दोनों बराबर है, तो यांत्रिक लाभ क्या होगा? मैकेनिकल एडवांटेज एक होगा, एक के बराबर, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर बताइए। एक लीवर के आदर्श यांत्रिक लाभ की गणना करिए जब प्रयास इतना, प्रयास आर्म इतना हो, लोड आर्म इतना हो, तो मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है आप लोगों का? एफर्ट आर्म बटे लोड आर्म। तो एफर्ट आर्म कितना है, प्रयास आर्म कितना है 80 सेंटीमीटर, लोड आर्म कितना है 580 बट्टे पांच, क्या हो गया आपका आंसर? 16 हो गया। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आप लोगों के क्वेश्चन थे। Lever & Machine आपने नहीं भी पढ़ा हो तब भी मैंने क्वेश्चन को इस प्रकार से आप लोगों को समझाया, आप लोगों को आराम से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों जनरल साइंस का कोर्स अवेलेबल था ही सात सौ निन्यानवे रुपए में, शानदार आपका कोर्स। और आप लोग का बेसिक साइंस इंजीनियरिंग का कोर्स भी लॉन्च हो चुका है तेरह सौ निन्यानवे रुपए, लेकिन अभी कुछ दिन के लिए मैंने इसको नौ सौ निन्यानवे रुपए रख रखा है, तो आप लोग कर लीजिए, ठीक है ना। सारे आप लोग के फीचर है, स्मार्ट बोर्ड पर एनिमेशन क्लासेज होगी, डेली लाइव क्लासेज है, इनकेस अगर आप मिस करते हो तो आपको उसका रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। डेढ़ साल की वैलिडिटी है, हर टॉपिक आप लोग का कवर है, बाइलिंगुअल कॉन्टेंट है, हर क्वेश्चन का आप लोग, हर चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी साथ में करवाते हुए चल रहा हूं। ज्वाइन कैसे करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, science magnet app इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स वाले सेक्शन में जब जाओगे यहाँ पर आपको मिल जाएगा, इसमें जाके आप लोग बाय नाउ कर लीजिए। जैसे बाय करेंगे वैसे आप लोगों का कोर्स चालू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। Thank you so much, take care, bye bye, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय।